कहानी सिर्फ हीरो और हीरोइन से पूरी नहीं होती, लेकिन हमारे यहाँ की मसाला फिल्मों ने हमें ये सिखा दिया है कि फिल्म में सिर्फ दो तीन किरदार ही महत्वपूर्ण होते हैं, जबकि बाकी सारे किरदार नेपथ्य में अपना काम करते जाते हैं, उन दो तीन किरदारों को उभारते जाते हैं, लेकिन हम उन्हें भूल जाते हैं। इसकी सबसे बड़ी मिसाल हैं amrish puri, जिनका अभिनय बेमिसाल था। परदेस और डीडीएलजे जैसी फिल्मों में उनके जैसा सशक्त और मजबूत किरदार ही था जिसकी वजह से शाहरुख के किरदार को उभार मिला। लेकिन फिल्म इंडस्ट्री की परंपरा देखिए कि आज शाहरुख सुपरस्टार हैं, लेकिन अपनी एक्टिंग के लिए अपनी पूरी ज़िंदगी दे देने वाले amrish puri को उनके एक्टिंग करियर में एक भी उल्लेखनीय अवार्ड तक नहीं मिला। फिल्म इंडस्ट्री में कुछ किरदारों का, कुछ अभिनेताओं का साम्राज्य इसी तरह लिखा जाता है और बाकी के सारे अभिनेता जो साइड में कभी खड़े रह जाते हैं, उनके पास बुढ़ापे में ज़िंदगी जीने भर का पैसा भी नहीं बचता है। ये बातें हमें याद आ रही हैं sitaram panchal की वजह से। sitaram panchal वो एक्टर जो Peepli Live, साहब बीवी गैंगस्टर और slumdog millionaire जैसी फिल्मों में काम कर चुका है, पिछले तीन साल से कैंसर से जूझ रहा है और आज उसके परिवार के पास जिंदा रहने के लिए भी पैसे नहीं हैं। स्क्रीन पर आप जो तस्वीर देख रहे हैं वो sitaram panchal की है। वो अपनी पत्नी के साथ बैठे हुए हैं। वो पिछले तीन साल से कैंसर से जूझ रहे हैं और अब उनका शरीर इतना दुर्बल हो चुका है कि उसे इस रूप में देखने के लिए हिम्मत की ज़रूरत है। अपनी हालत पर उन्होंने फेसबुक और व्हाट्सएप पर अपने दोस्तों और प्रशंसकों से अपील की है, उनसे मदद मांगी है। उन्होंने लिखा है कि भाइयों मेरी हेल्प करो, मेरी कैंसर से हालत ख़राब होती जा रही है, मैं आपका कलाकार भाई sitaram panchal. ये इनकी एक और तस्वीर है। पांचाल को आपने कई फिल्मों में देखा होगा, वो वरिष्ठ कलाकार हैं और जो अभी वो जिस हालत में है वो इससे काफ़ी बेहतर डिजर्व करते हैं। लंग्स और किडनी के कैंसर से जूझ रहे पांचाल अभी आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट ले रहे हैं और फिल्म इंडस्ट्री से कुछ ऐसे एक्टर्स जिन्होंने उनके साथ काम किया है, इन तीन सालों में वही लोग उनकी आर्थिक मदद करते आ रहे हैं। इन लोगों में इरफान खान, पांचाल के एनएसडी बैचमेट संजय मिश्रा, रोहिताश गौड़, टीवी प्रोड्यूसर जो एक घर बनाऊंगा में थे, और राकेश पासवान जैसे लोग शामिल हैं। हालांकि इनके इलाज और घर चलाने के लिए पैसों का कोई मजबूत ज़ाब्ता नहीं है, इसीलिए पांचाल मदद मांग रहे हैं ताकि वो और उनका परिवार सरवाइव कर सके। ट्विटर पर डायरेक्टर अश्विनी चौधरी जैसे कई लोग पांचाल के सपोर्ट में आए हैं। उन्होंने, पांचाल ने अश्विनी की डेब्यू हरियाणवी फिल्म लाडो में काम किया था, जिसे नेशनल अवार्ड मिला था। Cine and TV artist association के लोगों ने भी फिल्म इंडस्ट्री के बाकी लोगों से अनुरोध किया है कि बाकी लोग पांचाल की मदद करें। ये जो आप सीन देख रहे हैं इसमें बृजेंद्र काला और संजय मिश्रा एक फिल्म के सेट पर बैठे हुए हैं और पीछे जो शख्स बैठा दिख रहा है भगवा कपड़ों में वो sitaram panchal हैं।
sitaram panchal की फिल्मों की बात करें तो इनकी सबसे बड़ी फिल्म याद आती है Peepli Live. Peepli Live में जो नत्था का किरदार था वो आत्महत्या करने के लिए आमादा हो जाता है, लेकिन उसको ये आइडिया देने वाला जो किरदार था वो sitaram panchal ने ही किया था। वो एक सीन है जिसमें वो खटिया पर बैठे हुए हैं, उठते हैं और बड़ी मस्ती से कहते हैं कि ये जो सरकार है ये बिना कुछ लिए कुछ देती नहीं है, अब तुम्हारे पास देने के लिए सिर्फ जान ही बची है तो तुम वही दे दो। जिमी शेरगिल और माही गिल की फिल्म साहब बीवी और गैंगस्टर में भी sitaram panchal का एक महत्वपूर्ण किरदार था। पहले पार्ट में वो रणदीप हुड्डा का जो किरदार था उसके चाचा बने हुए थे। सेकेंड पार्ट में जब माही गिल को ऑफिस भेजा जाता है और उनसे सारे पैसे ले लिए जाते हैं, तब यही वो किरदार होता है जो बड़ी नज़ाकत से उनके पास आके कहता है कि छोटी बहू पैसे यहाँ नहीं रहते हैं, पैसे साहब के पास रहते हैं। वही sitaram panchal आज कैंसर से जूझ रहे हैं और उनको मदद की ज़रूरत है। इनकी मदद अगर आप करना चाहते हैं तो उसके लिए हम आपको दो रास्ते बताए देते हैं। यहाँ पर फेसबुक पर जब इनके हक में अपील की गई थी तो यहाँ पर एक अकाउंट नंबर दिया गया था। Cine and TV artist association जो है उसने फेसबुक पोस्ट में इनका अकाउंट नंबर दिया था और यहाँ पर आप इनकी मदद कर सकते हैं। फंड रेजिंग साइट केटो पर भी इनके लिए डोनेशन किया जा चुका है, जहाँ पर अब तक सवा लाख रुपए जुटाए जा चुके हैं। sitaram panchal फेसबुक पर भी एक्टिव हैं, वहाँ पर इनसे कांटेक्ट करके इनका हाल पूछा जा सकता है और अगर आप इनकी कोई मदद करना चाहें, इनसे बात करना चाहें तो इनके फेसबुक अकाउंट के जरिए बात कर सकते हैं। एनएसडी से पास आउट होने वाले sitaram panchal अभी तक कई फिल्मों में दिख चुके हैं, लेकिन उनके छः ये छः किरदार सबसे महत्वपूर्ण हैं जिनके बारे में हम आपको बता रहे हैं। Paan Singh Tomar 2012 में फिल्म आई थी जिसके लिए इरफान को नेशनल अवार्ड मिला था। इस फिल्म में सीताराम ने रामचरण का किरदार निभाया था। 2001 में इरफान की एक फिल्म आई थी द वॉरियर, इसमें इन्होंने एक ढाबे वाले का किरदार निभाया था। ये आसिफ कपाड़िया की फिल्म थी। इसी साल आई Akshay kumar की फिल्म Jolly LLB 2 में सीताराम का किरदार बड़ा मजेदार था। इसमें ये एक ऐसे शख्स होते हैं जिसका डेथ सर्टिफिकेट जारी कर जारी कर दिया जाता है जबकि ये जिंदा होते हैं। तो Akshay kumar को कोर्ट में जिरह करके इनको जिंदा साबित करना होता है। उसके लिए बड़ा मज़ेदार सीन है उसमें, ये जूता निकाल के जज पर फेंक देते हैं, जिसके बाद जज इन पर एफआईआर दर्ज करने का आदेश देता है और इस हिसाब से ये एक सरकारी कागज में जिंदा साबित हो जाते हैं। Peepli Live में भाई ठाकुर का किरदार, जैसा मैंने बताया अभी कि यही वो थे जिन्होंने नत्था के नत्था से ये कहा था कि तुम अपनी जान दे दो तो सरकार तुम्हारे लिए कुछ कर देगी। In which any gives it those ones 1989 की फिल्म, ये इसमें हवलदार के किरदार में थे। ये अरुंधति अरुंधति रॉय की वही फिल्म थी जिसमें शाहरुख ने पहली बार किसी फिल्म में काम किया था।
उन्नीस सौ चौरानवे में आई शेखर कपूर की फिल्म Bandit Queen, जो फूलन देवी पर बनी थी, इसमें सीताराम लाला राम के किरदार में थे। मुंबई की झुग्गियों में आपको sitaram panchal जैसे कई अभिनेता मिलेंगे जिन्होंने फिल्मों में अपना काम किया, कई दूसरे किरदारों को मदद की और आज इस हालत में हैं कि वो अपना इलाज भी नहीं करवा पा रहे हैं। अगर आप इनकी मदद करना चाहते हैं तो उसके तरीके हमने आपको बता दिए हैं। फिल्मों से जुड़ी तमाम खबरों के लिए, फिल्मों के रिव्यू के लिए The Lallantop के साथ जुड़े रहें। अगर आप फेसबुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारा पेज लाइक करें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।